जैसा कि हमने आपको बताया था कि बिहार पुलिस के लिए 50 दिन बचा है और हम उसमें आपको 50 टॉपिक कवर करा देंगे इससे पहले के 5 वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो 5 वीडियो को जा करके देख लिजिए यह है आपात काल से सम्मंदित है ना चूकि इस टॉपिक से बिहार पुलिस में प्रस्ण देखने को मिलता है अब ऐसा नहीं है कि यह वाला जो वीडियो देखेगा वह केवाल और केवाल बिहार पुलिस के लिए जी के जी तो एक ही रहता है ना जैसे दूसरे एक्जाम में इसका अंसर तो बदल नहीं जाएगा तो कहने का यह मतलब है कि विशेश रूप से यह तयार किया गए है बिहार पुलिस के लिए लेकिन ये सारे एक्जाम में आपको काम आएगा तो मैं वीडियो को सुरू करता हूँ जादा वक्त आप लोग का न लेते हुए पहला क्वेश्चन देखे क्या कहता है दोस्तों देख लीजे पहला क्वेश्चन कहे रहा है कि अपात कालीन प्राउधान यह संभिधान के किस भाग में है भाग 17 में, भाग 18 में, भाग 15 में या भाग 20 में आप आंसर कर देंगे इसका राइट आंसर जो है दोस्तों वो हो जाएगा भाग 18 भाग 18 अनूचिद 352 से अनूचिद 360 के बीच इसका प्राउधान है अब जान लेते हैं हम लोग कि भाग 17 में क्या है है ना तो भाग 17 में दोस्तो राज भासा है क्या है राज भासा भाग 15 में क्या है तो 15 में आप लोग पढ़ेंगे निर्वाचन क्या है निर्वाचन उसी तरह अगर भाग 20 की बात की जाए कि भाग 20 में क्या है तो भाग 20 में है आपका संविधान शंसोधन है ना ये संविधान शंसोधन की प्रिक्रा किस देश के संविधान से लिया गया है आपको मैंने बताया है कमेंट कर दीजिए है यह है दक्षड या फिरिका से लिया गया है तो इस बात का भी आप लोग ख्याल रखेंगे जैसा कि मैंने पहले ह अच्छे से उसका सामना करें, कहें से कोई दिक्कत ना हुआ आपको, दूसरा question क्या कहरा, देखिए, सम्विधान में कितने प्रकार के आपातकाल का प्राउधान है, है ना, सम्विधान जैसा कि अभी हम लोगों ने बात किया, कि यह भाग 18 में है, अनुछेद 352 से 352 से 360 तक तो इसमें कितने प्रकार के आपातकाल का प्राउधान है अपने भारत में, बात कर लेते हैं दोस्तों, पहला option A, 1, B, option 2, C, 3 और D, 4, तो भारत में तीन प्रकार के जो आपात हैं, उनका प्राउधान है, एक तो अनुछेद 352 में है, जिसे राश्ट्रिय आपात भी कह रह रहे हैं, और दूसरा है, 360 में जिसे राजिय आपातकाल या राश्ट्रुपति शासन कहते हैं, ठीक, और तीसरा जो है, 360 में उसे वितिय आपात कहते हैं, पहला 300 वामन में राश्ट्रिय आपात, फिर 356 में राश्ट्रुपति शासन या राजिय आपातकाल, और तीसरा और आखरी 360 में जिसे वितिये आपात कहा जाता है अब बात कर लें देखे तीन इसका राइट अंसर हो गया तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है रश्ट्रिये आपात जो अनुछेद 352 में है है ना इसकी घोषणा कौन करता है ध्यान दीजेगा इंपोर्टेट क्वेश्चन है इसमें कंफ्यूट मत होईएगा है ना रश्ट्रिये आपात की घोषणा जो है वह करता है देखे ऑप्चन है संसद मंत्री मंडल तीसरा ऑप्चन है रश्ट्रपती और चौथा प्रधान मंत्री यहां ध्यान देने योग बात है दुस्तों कि रश्ट्रपती महोदे जो हैं वह मंत्री मंडल की लिखित सिफारिस पर कैसे लिखित सिफारिस पर यह घोषणा करते हैं कौन रश्ट्रपती महोदे 352 की मैं बात कर रहा हूँ लिखित सिफारिस पर राश्ट पती महोदे के द्वारा घोसड़ा की जाती है तो किस के द्वारा की जाएगी आंसर हो जाएगा राश्ट पती अब चलते हैं क्वेश्चे नम्र चार राश्ट्रिय आपात राश्ट्रिय आपात जो है या आंतरिक गड़वडी के स्थान पर ससस्त्र विद्रोह किया गया पहले होता क्या था कि राष्ट्रिय अपात को घोशना करने की जो आधार होता था यूद या बाहियाकरमन और तीसरा था उसमें आंतरिक गड़वडी जैसे शब्द का प्रयोक किया गया था इसी को बदल करके आंतरिक गड़वडी के बारे में कहा गया कि आंतरिक गड़वडी का कोई परिभासा नहीं है किस चीज को कहेंगे आप आंतरिक गड़वडी तो इसके अस्थान पर ससस्त्र विद्रोह जोड़ा गया यह इसी को पूछ देता है examiner कि यह जो जोड़ा गया यह किस संविधान संसुधन से जोड़ दिया गया है है ना तो यह important question है इसको आप ध्यान रखेंगे इसका right answer मैं बता दे रहा हूँ इसका right answer हो जाएगा 44-वे संविधान संसुधन 1978 अब बात करते हैं कि तो 38-वे संविधान संसुधन में क्या है सर तो देखी 38-वे संविधान संसुधन में है कि यह है जो आपात कल लागू किया जाता है रश्टपती महोदे के द्वारा इन पर नियाले में जाच नहीं की जा सकती है 38 में ऐसा बताया गया था कि यह चुनोती इस पर नहीं दी जा सकती है यह नियाले में से चुनोती नहीं दी जा सकती है 75 में किया गया ठीक ना लेकिन यहां क्वेश्चन कहरा है कि सहसास्तर विद्रो तो यह राइट अंसर हो जाएगा आप लोगों को अच्छी तरह से पता होगा और 36 संबिधान संसुदन 175 शिक्क्रम को एक पूर राज्य का दरजा दिया गया तो यह इस तरह से आप इसके बारे में जान गए अपात काल को चुनोती दी जाने की बेवस्त था अभी हम लोगों ने बात किया कि अपात काल को यह चुनोती नहीं दे जाने की बात की गई थी 38 संबिधान संसुदन 175 दोरा लेकिन जब सरकार बदल याती है तो अपात काल को चुनोती दी जानी चाहिए ऐसा जोड़ा गया यह किस संबिधान संसुदन से जोड़ा गया यह भी पूछ देता है question तो देखिए इसका answer हो चाहिए गा 44 संबिधान संसुदन 1978 और देखिए 42 के बारे में अभी हम लोगों ने चर्चा कि या 38 के बारे में जान लिजे कि 6 से 14 वर्स के आयू को निशुलक सिच्छा का प्रवधान किया गया है तो यह 66 संबिधान संसुदन 2002 से संबंग दित है question number 6 आगे चलते हैं देख की जा रही है है ना इसे उद्गोचला हो गया जैसे तो कितने दिन के बाद इसका अनुमोधन होना आवास्यक है संसद के दोनों सद्रों से अनुमोधन होता है यहाँ पर आप ये भी जान ले कि इसमें विशेस बहुमत से अनुमोधन होना अनिवार है है ना पहले इसमें स यूदं होना अनिवाद है तो कि इसमें बहुत लोग फ़सते हैं कोई 2 माह लगाएगा कोई 6 माह कोई 3 माह और कोई 1 माह वह सहही तो एक ही व्यक्तिका होगा तो राइट और इसका क्या हो जाएगा इसका राइट या क्माह हो जाएगा BCS वहमत से पहले साधारन वहमत से होता रहा लेकिन बाद में जोड़ दिया गया कि BCS वहमत से होना चाहिए वह किस संभिधान संसोधन से तो 44 संभिधान संसोधन 1978 से उमीद करते हैं यहां तक की जो बातें मैंने बताई है आपको वह अच्छे से बिल्कुल समझ में आ गया होगा अगर इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखें हैं दोस्तों अगर देखें वाकई में चाह रहे हैं कि बिहार पुलिस की तयारी आप ढंग से करें और नौकरी पक्का लें तो सारे वीडियो को देख लिए कि मैं 50 दिन में 50 टॉपिक आपको कवर कराऊंगा और मैं ये मान के चलूँगा कि मेरे द्वारा दिये गए 50 टॉपिक से लगभग 50 क्वेस्टन आप असानी से कर लें हैं इन 50 दिनों में क्योंकि मैं जिस भी टॉपिक को आपको पढ़ा रहा हूँ तो पूरी डिटेल में पढ़ा रहा हूँ उसमें कोई भी क्वेस्टन छूटने की गुंजाइस ना के वरावर हो रही है तो बिलकुल अगर आप अच्छे से ध्यान से पढ़ेंगे तो उमीद है कि इससे एक भी क्वेस्टन छूटने वाला नहीं है बिहार पुलिस क्या बिहार सब इंस्पेक्टर में भी आप आसानी से कर ले जाएंगे रश्ट्री अपत्या जिस भी टॉपिक को पढ़ा रहे हैं उससे सारे क्वेश्टन आपको इसी वीडियो से देखने को मिलता रहेगा अग चलते हैं अगला क्वेश्टन रश्ट्री अपत्य किस वर्स नहीं लगाया गया एक्जाम में बिल्कुल हुव हुव ऐसे ही पूर देता है लेंगवेज भी यही रहता है ना तो ओप्सिंग दे आपके सामने 1962, 1965, 1971 और 1975 है ना आप जानते हैं कि 1962 में लगाया गया था 1965 में नहीं लगाया गया था फिर 1971 में लगाया गया और 1975 में लगाया गया है ना भारत चीनी उद के समय भारत पाकिस्तानी उद के समय और ये वाला जो लगा था आंतरिक गड़वडी की अधार पर लगा था, यही लगा था आंतरिक गड़वडी की अधार पर, है ना, 1965 में नहीं लगा, इसका कारण क्या था, कि 1962 से जो चल रहा था, वह 1968 तक चला, तो इसमें नहीं लगाया गया, और 1971 और 1975 से जो चल रहा था, वो 1970 तख़ चला वापस अगर लेने की बात कि यह बापस को लिया गया तो 1967 आप बताएंगे है ना और यह बापस कवली आ गया तो उननीस सो अरशचमर लोग गलती कर बैठेंगे में बिलकुल गलती कर बैठेंगे आप question को ठीक से पढ़िएगा राष्ट्रपतिशासन लगाया जा सकता है अधार दिया गया है क्या क्या अनुछे 352 के अधार पर लगाया जा सकता है 352 वो तो राष्ट्रिया पात है राष्ट्रपतिशासन की बात की जा रहे है तो ये तो नहीं होगा 356 तो आप लोग पढ़े हैं कि राष्ट्रपतिशासन ओ ये तो होगा ही अभे रुकिए और 360 यहां तो आपने वितिया आपात पढ़ा तो ये तो होगा नहीं लेकिन 365 ये होगा इस अधार पर भी लगाया जाता है राष्ट्रपतिशासन आप लोग नहीं जाते होंगे तो आज जान लीजे इसका अधार क्या होता है कि जब केंदर सरकार द्वारा कोई निर्देश दिया गया उस निर्देश को राजे सरकार पालन नहीं कर रही है तो ऐसे में केंदर सरकार के द्वारा 365 अनुछेद का प्रयोग करके और राष्ट पति सासन राजे में लगाई जाती है तो इसका राइट अंसर जो हो जाएगा वह बी और दी है ना ध्यान दीजेगा दोस्तो वेरी वेरी इंपोर्टेंट क्वेस्चन है ऐसे क्वेस्चन आपको अमूमन देखने को नहीं मिलेंगे लेकिन मैंने वादा किया है क पूरी डिटेल में पढ़ाएंगे ऐसा नहीं कि आधा पढ़ा करके हम छोड़ दी है ना जब आप हमारे साथ जुड़े हैं तो मैं पूरी अच्छी उड़वता की जो सिक्षा है वह देने की कोशिस करूंगा चलते हैं अगले क्वेस्चन पर राष्ट पति सासन एक बार अनुमोदन के पश्चात प्रभावी रहता है कोश्चन को समझेगा ठीक से समझेगा आंसर आप खुद वखुद दे देंगे कह रहा है कि राष्ट पति सासन एक बार अनुमोदन अगर हो गया तो उसके पश्चात यानि उसके बाद कितने दिन तक प्रभावी रहता है फिर अनमोदन करके 6 मेना बढ़ाए ऐसे करते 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 आप 3 साल तक maximum बढ़ा सकते हैं कितने साल तक 3 साल तक और अगर उससे भी जादा करना हो है जैसे किसी राजे में 3 साल से जादा रहा है आप कमेंट करिए कि किस राजे में रहा है कमेंट करिए आप लोग को पता हो तो मैक्सिमम जो है अनुमोधन के बाद कितने दिन तक रहेगा तो 6 महीने इसका राइट अंसर हो जाएगा अगला क्वेश्चन ले लेते हैं राष्टपति सासन की अधिकतम आई हो सकती है देखे आगया ना वो क्वेश्चन अभी हम लोग डिसकस किये थे अधिकतम इसको तीन वर्स तक आप बढ़ा सकते हैं कितने वर्स तक तीन वर्स तक बढ़ा सकते हैं अगर ऐसे क्वेश्चन ह है कब जब उस पर अलग से कानून बने अनुमूदन करके तीन वर्स तक अधिक से अधिक 6 मेहने 6 मेहने 6 मेहने करके तीन वर्स तक लेकिन अगर कानून बनाती है तो ऐसे हालत में फिर तीन वर्स से जादा किया सकता है अगला कुश्चन ले लेते हैं एक चान और यहां पर ले लेते हैं यहां पर जैसे हम भी पढ़ रहे थे कि राष्ट्रीय आपात लागू होना है तो घोशणा होने आउधी या जो आउधी है समय है यह कितने वर्ष के वितर जैसे उद्गोषडा हो गया राष्टपति सासन की या वितियापात की अभी तक फिलाल वितियापात लगा नहीं है लेकिन मान के चलिए हम उदाहरण के तौर पर लेते हैं कि अनुछे 356 का प्रयोक किया गया उद् लेकिन यह कितने दिन के समय सीमा में होना चाहिए तो यहां अगर ऐसे पुछे तो यहां दो माह या साथ दिन है ना साथ दिन या दो माह के भीतर या दो माह की समय सीमा में अनुमोधन हो जाना चाहिए इंपोर्टेंट क्वेश्चन है इसको लिख लिजे पत्में 60 दिन या 2 महिना यहां साधरर भॉहमत से होगा और यहां होगा वुशेष भॉहमत से ध्यान दिजिएगा हां हम लोग क्वेश्चन को देख रहे थे 356 को किसने मृत्त पत्र कहा उन्होंने कहा था कि देखे ये एक मृत्त पत्र है इसका संविधान मतलब कहा था उन्होंने कि इसको इसलिए एड किया गया है ये एक तरह से मृत्त पत्र है इसका कम से कम प्रयोग किया जाएगा ना के बराबर किया जाएगा है ना तो किसने कहा था अम्बेडकर, H.V. कामत, कृष्ण स्वामी अयर या महभीर त्यागी इसका राइट अंसर हो जाएगा भीमराव अम्बेडकर लेकिन देखिए दोस्तों यहाँ पर इन्होंने मृत्पत्र कहा लेकिन इसको एक हथियार करूप में प्रयोक किया जाता है यह बात तो बिल्क बार लगभग साबा सो से जादा बार अभी भारत में राश्पतिशासन का प्रयोक हो चुका है दोस्तों आपको यह जानके हैरानी होगी कि जिसे भीमराव अम्बेडकर जी ने मृत पत्र कहा था उसका प्रयोग लगभग साबा सो बार से जादा बार हो चुका है अपने भ किसे ने संबिधान का जीवन साथी कहा तो आप जो है आंसर करेंगे कृष्ण स्वामी अईयर है ना और अगर अगला क्वेश्चन कर दे कि आपात काल का सेप्टी वॉल्व को सेपटी वॉल्व किस ने कहा सम्भधान का सेपटी वॉल्व किस ने कहा तो महावीर तैयागी जी ने इसे सेपटी वॉल्व की संगयादे इस बात का भी ध्यान रखेंगे important question है इसको आप लिख लेजिए चलते हैं अगला question वितिया आपात लागू होने के पश्चात कितने दिन में अनुमोधन होना आवस्यक है अभी हम लोग चर्चा कर रहे थे कि लागू होने के बाद कितने दिन में अनुमोधन तो दो माह में इसका अनुमोधन हो जाना चाहिए लेकिन इसे कितने दिन तक रखा जाएगा इसके वारे में कोई चर्चा नहीं है ये अनिश्चित काल तक चल सकता है इसकी समय सिमा निधारित नहीं की गई है अब चलते हैं इसका आखरी क्वेश्चिन आज का दोस्तो आपात काल की घोषणा जो है वह किस अनुछेद में है तो आपात काल की घोषणा जो है वह अनुछेद 352 में है आपात काल की घोषणा अनुछेद 352 में है अब बात करते हैं कि 353 में क्या है तो आपात काल का प्रभाव आपात काल का जो प्रभाव है वह है 303 में 305 में क्या है आप लोग कमेंट कर दीजे 56 आप लोग जानते ही है राश्ट पतिशासन के बार में 305 में क्या है आप लोग कमेंट कर दीजे कहीं से किताब से खोजे या कहीं से खोजे आप लोग comment कर दिजे 355 में क्या है अब बात कर लेते हैं कि मंत्रिवंडल सब्द का जिक्र मंत्रिवंडल सब्द का उलेक संब्धान के किस अनुछेद में है कुछ important point है तो इसको भी आप लोग देख लिजे 352 में मंत्रिवंडल सब्द का आपको जिक्र किया गया है पाचवी लोग सब्धान को एक वर्स के लिए बढ़ाया गया था पहली बार में उसके बार फिर एक वर्स के लिए बढ़ा दिया गया लेकिन दूसरी बार जो बढ़ाया गया उसके बीच में ही उसको समाप्त हो गया उनकी हार हो गई थी ठीक ना तो देखी और इसके बाद अगर कभी पूछे कि किस लोग सभा का कारेकल बढ़ाया गया था एक वर्स के लिए फिर दुबारा तो पाचवी लोग सभाप लोग याद रखेंगे पेपसू पटियाला एंड इस्ट देखे पटियाला एंड इस्ट पंजाब स्टेट यूनियन है ना पेपसू का फूल फॉर्म कभी पूछ दे तो पटियाला एंड इस्ट पंजाब स्टेट यूनियन इसका राइट आंसर हो जाएगा बिहार में राष्ट पति सासन सर्व प् वीडियो आपको बहुत मददगार सावित होगा आपके लिए बड़ा हेलफूल होगा इस वीडियो में मैंने अपना बेश्ट देने की कोशिज क्या है दोस्तों अगर कहीं से कोई कमिया लगती है तो आप लोग कमेंट कर दिजेगा मैं उसे संसोधन करने की कोशिज वैसे कमिया की गुझाइस नहीं है दोस्तों क्योंकि मैंने बिलकुल अच्छे से इसको देखा उसके बाद मैं आप लोग के सामने लाया हूँ कमिया की गुझाइस ना के बराबर है अगर वीडियो अच्छा लगए दोस्तों तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिजेगा औ अपने दोस्तों के बिच शेर जरूर कर दिजेगा और हां इसके पहले के जो अगर पार्ट आपको चाहिए तो आप हमारे चैनल पर जाएए या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा उसमें 50 दिन 50 टॉपि करके एक प्लेलिस्ट बना है वहां सारे व कुछ-कुछ हलका-हलका कोईशन रहता है उसको पढ़ते हैं बाकि अगर डीप में थोड़ा पूछ दे तो फिर आप लोग हाथ खाड़ा कर देते हैं तो ऐसा नहीं करना है जो भी पढ़िए अच्छे से पढ़िए यह वीडियो देखने के बाद अगर एक से दो बार इस को देख लिते हैं तो मैं यह मान के चल रहा हूं कि आप अपात काल से एक भी क्वेशन गलत नहीं करेंगे उमेद करते हैं यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा जै कि आपको लाइब जरूर को अपको दो नहीं जरूर करेंगे एक भी करते हैं यहीं जरूर क।